हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल, कोक विट टेस्ट आज हम बनाएंगे बिंडी की सबजी, क्रिस्पी और मसालेदार बिंडी आप भी इस चैल से बिंडी की रेसिपी को एक बर जरूर बनाएं, आपको भी भहती पसंद आएगी इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें किन किन चीजो क्याव शकता है, आएए इसकी लिस्ट तेख लेते हैं सबसे पहले हम बिंडी को अच्छे से धो लेंगे और इसे सुखा लेंगे बिंडी का सारा पाने निकल जाना चाहिए अगर बिंडी अच्छे से नहीं सुखी है वह गीली है तो इसे कोटन के कपड़े से पोच लेंगे इसके बाद हम इसे कट करेंगे बिंडी के हैट पार्ट को और बैप पार्ट को भी हम हटा देंगे इसके बाद हम इसमें बीच में चीरा लगा देंगे जिसमें हमने मसाला भरना है इसमें मसाला भर करी हम अपनी मसाले दर भिंडी को रेडी करेंगे इसी प्रकार हमने सारी भिंडी को काट लेना है ये मैंने 500 ग्राम भिंडी का यूज किया है और 4-5 मैंने हरी मिर्चे ली है, अगर आपको तिखा पसंद है तो हरी मिर्चे लें नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं अब हम मसाला बनाएंगे, आदा छोटा चमच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक छोटा चमच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे मैं कश्मिरी लाल मिज पाउडर का यूज कर रही हूँ गरम अलेंगे आमचूर पाउडर पाउडर अलेंगे किचन किंग मसाला डालेंगे अगर आपके पाश अवेलेबल है तो डालें नहीं तो इसे स्किब भी कर सकते हैं धनिया पाउडर डालेंगे एक छोटा चम्मच हम इसमें ग्रेट किया हुआ लसंड डाल देंगे आप लसंड का पेस्ट भी बना सकते हैं और एक चम्मच कुकिंग वैल डाल देंगे सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मैं इसमें नमक डालना भूल गई थी इसलिए मैंने अब डाला है अब हम बिंडी में बरेंगे इस तरह मसाले को बिंडी में दबा दबा कर अच्छे से भरें और इसके बाद बिंडी को बंद कर दें ताकि मसाला हमारा बहार न निकले इसी तरह सारी भिंडी में हमने मसाला भर लेना है भिंडी मैं सरसो के तेल में बना रही हूँ आप चाहें तो कुकिंग ओल का यूज भी कर सकते हैं लेकिन सरसो के तेल में भिंडी बहुती क्रिस्पी बनती है सरसो के तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे इसके बाद एक चुटकी नमक डाल देंगे इससे सरसो के तेल में से स्मेल बिलकुल भी नहीं आती एक तो पिंच हिंग डाल देंगे आदा छोटा चमच जीरा और आदा छोटा चमच अजवाइन डाल देंगे जब जीरा हमारा अच्छे से तड़क जाए हम इसमें भिंडी डाल देंगे Low to Medium Flame पर हम भिंडी को भूनेंगे हलका हलका स्पैचुला चलाते हुए भिंडी को मिक्स करेंगे भहुत जादा तेज हमें स्पैचुला को नहीं चलाना है नहीं तो हमारा मसाला निकलने लगेगा लो टू मिडियम फ्लेम पर इसे क्रिस्पी होने तक हम ऐसे ही सेख लेंगे बीच बीच में हम इसे चला देंगे ये देखिए भिंडी पर एक क्रिस्पी सी कोटिंग आ गई है इसके बाद हम गैस की फ्लेम को लो करेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसे ढख कर पकाएंगे बीच बीच में हम चेक पी कर सकते हैं अभी भिंडी हमारी गली नहीं है गैस की फ्लेम को लो करके इसे दो से तीन मिनट के लिए और पका लेते हैं ये देखिए फ्रेंड्स भिंडी हमारी रेडी है बहुत ही जल्दी ये भिंडी की सबजी रेडी हो जाती है और सभी को बहुत ही पसंद आती है क्रिस्पी मसालेदार भिंडी हमारी रेड़ी है अब हम इसे गर्मा गरम सर्फ करेंगे आप इसे रोटी, प्रांठी, किसी पी चीज के साथ सर्फ कर सकते हैं क्रिस्पी मसालेदार भिंडी की रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शियर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ थैंक्स फॉर वचिंग गुड़ बाई आप हमारी ये रेसिपी भी ट्राई कर सकते हैं